तो सिकंदर जब भारत आ रहा था तो उसका गुरु था डायनोसियस। तो जब हम विदेश जाते हैं, जैसे पहली बार मैं ही बाहर गया, कंट्री के बाहर गया, <clears throat> तो मैंने लोगों को फोन किया, जो हमारे रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, मैंने उनको फोन किया कि हाँ भैया, मनोज भैया, हाँ वैसे बाहर बाहर जा रहे थे तो कुछ मंगाना है तो बताओ। तो अब वो पूछेंगे ही कि कहाँ जा रहे हो, तो हमने कहा ऐसे ही अमेरिका जा रहे थे। अच्छा अच्छा अमेरिका जा रहे हो भैया, हाँ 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 अमेरिका जा। अब सीधे कह नहीं सकते ना फोन करके कि भैया अमेरिका जा रहे हैं, लेकिन खुशी बहुत है कि अमेरिका जा रहे हैं। अब उसे बताना है कि अमेरिका जा रहे हैं, तो कह रहे भैया अमेरिका जा रहे हैं तो कुछ मंगाना हो, अब लाएंगे तो वैसे भी कुछ नहीं हम, लेकिन कैसे बताएं लोगों को कि अमेरिका जा रहे हैं। तो सिकंदर भी भारत की तरफ आ रहा था, पूरब की तरफ, तो गया डायनोसियस। डायनोसियस उसका आध्यात्मिक गुरु है। तो कहा गुरुदेव पूरब की तरफ जा रहे हैं, भारत की तरफ, कुछ लाना है? बोले यार कुछ लाना वाना नहीं है, हट जाओ सामने से, धूप आ रही है। तो अठारह साल का लड़का जिद्द, जिद, जिद में आ गया कि नहीं बताओ कुछ लाना है कि नहीं। बोले यार लाना तो है। बोले क्या लाना है? बोले एक सन्यासी ले आना भारत से। कहा ठीक है। आया भारत, भारत आया। जब वो लौटने लगा पोरस से युद्ध के बाद, तो उसे याद आया कि यार गुरुदेव ने तो सन्यासी मंगवाया है। तो उसने कहा हाँ। तो उसने अपने सेनापति नियार्कस को बुलाया, कहा ऐसा करो एक सन्यासी पकड़ लाओ, जाओ उठा लाओ किसी को। नियार्कस गया और एक बहुत फेमस सन्यासी थे उस समय के, दंडन सन्यासी। मैं बताऊंगा ये उन्नीस सौ इक्यानवे की शिक्षा ने कितना अपराध किया हमारे साथ। सन्यासी, आज हमारे देश के लोग सन्यासी शब्द से या तो डरते हैं या नफरत करते हैं। सिकंदर को मिल गया दंडिन नियार्कस, वो गया बाहर, उसे वही मिल गए गेरुआ पहने हुए। उसको लगा ये है सन्यासी। उसने दंडिन से कहा कि सिकंदर भाई ने बुलाया है। बोले सिकंदर भाई ये कौन है? अरे बोले, उसने तलवार पे हाथ रखा। अरे दंडिन ने कहा ये सब खिलौने बाजार में बहुत मिलते हैं और दुनिया में दो ही भाई हैं, एक ऊपर वाला दूसरा मैं, और किसी का नाम मत लेना मेरे सामने, नहीं तो चप्पल निकाल के इतना मारूंगा तुमको। नियार्कस को बड़ा अजीब लगा कि ये कौन आदमी है यार। नियार्कस ने आके कहा सिकंदर से कि यार बड़ा अजीब, बड़ी अजीब चीज हो गई आज। बोले क्या? बोले आपका नाम जिसके भी सामने लिया वो कांपने लगा। पहली बार एक नंगा सा आदमी, फकीर, भिखमंगा, वो तो हम ही को गाली देने लगा पलट के कि बड़ा सिकंदर देखे। सिकंदर ने कहा अच्छा चलो। सिकंदर पहुंचा दंडिन के पास, कहा मैं सिकंदर अगर पहाड़ों को हुक्म कर दूं तो पहाड़ भी चलते हैं। डायलॉग बाजी मानवीय प्रवृत्ति है। दंडिन ने कहा दिखा चला के दिखा, बोल पहाड़ों से बोल। सिकंदर को लगा कि ज्यादा बोल गए यार। सिकंदर ने कहा कि बाबा जी टुकड़े टुकड़े कट डालेंगे। बोले हाँ कट डाल, मना किया क्या तुझे?
तब सिकंदर ने हाथ जोड़ा, कहा बाबा जी हमारे साथ चले चलते, हमारे गुरु ने एक सन्यासी मंगाया, हमको काहे पचड़े में डाल रहे, हमारे साथ चले चले, जो पैसा रुपया बोलेंगे हम देंगे। बोले पैसा रुपया नहीं चाहिए, मेरे सवाल का जवाब दे दे सिकंदर, चलूंगा तेरे साथ। कहा बाबा जी पूछो। कहा मान ले तुम परोस्थल में फंस गया और तुझे एक गिलास पानी की जरूरत है, अगर तुझे एक गिलास पानी नहीं मिला तो तू मर जाएगा, और वो एक गिलास पानी मेरे पास है, तो तू उस एक गिलास पानी के लिए मुझे क्या दे सकता है? सिकंदर ने कहा सरकार आधा राज्य दे दूंगा। बोलेगा मैं तब भी ना दूं तो? बोले सरकार पूरा राज्य दे दूंगा। बोले सोच सिकंदर, तेरे पूरे राज्य की कीमत एक गिलास पानी से ज्यादा नहीं है, तू क्यों मर रहा था पिछले दस साल से? इसीलिए मां बाप थोड़ा सा डरते हैं सन्यासियों के पास जाने में कि कहीं दंडिन जैसा कोई मिलकर उल्टा सीधा ना समझा दे कि संसार माया है। और सिकंदर उस बात को सोचने लगा कि हाँ यार, मेरे साम्राज्य की कीमत तो एक गिलास पानी से ज्यादा है ही नहीं, बुखार से मर गया।